तो बच्चों, आज हम करेंगे टेंथ क्लास का लैसन, सेक्स सिविक्स का राजित दलों की जरूत क्यों? किसी भी लोगतामती के विएस्ता की संस्था में राजितिक दल अलग से दिखाएएएए अधितर हाम लायकों के लिए लोगतुर का मतलब राजितिक दल ही है अगर आप देश के दूर दराज में तो बहुत ऐसे इलाकी हैं जहां कमपड़े लेके रोग रहते हैं तो आपको ऐसे लोग मिलेंगे जिन्हें समिधान के बारे में या सरकार के स्वरूप के बारे में कुछ भी मालूम नहीं होता बल्कि जबकि उन्हें राजिन दलों के बा अपनी रोगतात्री व्विश्ता और राजितिक जीवर की हर बुराए के लिए दलों को इजिन्हेंदर मानते हैं सबसे पहले हम करेंगे राजितिक दल कहते किसको है? राजितिक दल को लोगों के ऐसे संगज़ित सम pracy बा सम्जा जा सकता है जो चुनाव लड़ने और सरकार में राजितिक सप्ता हासिल करने के उप्देश्य से काम करता है समाज के सामुही खित को ध्यान में रख कर यह समुह कुछ नीदिया और कारेक्रम तेय करता है सामुही खित एक विवाधबत वचार है इसे लेकर इस सब की राय अलग-अलग होती है क्योंकि सब अलग-अलग राय के लोग इस उमाज में तो सब की राय इसे बारे में अलग-अलग होती है इसी आधार पर दल लोगों को ये समझाने का प्रयास करते हैं, कि उनकी नीटिया औरों से बेहतर हैं। वे लोगों का समर्थर पाकर चुनाव जीतने के बाद उन नीदों को लाग करने का प्रयास करते हैं। इस परकार दल किसी समाज की बुनियादी राजिनी वाजल को भी दरचाते हैं, पार्टी समाज के किसी एक हिस्से सम्मंदित होती है, इसका नजरिया समाज के उस वर्ग समुदाय विशेश की तरफ जो कर होता है, किसी भी दल की पैचान उसकी नीतियों और उसके सामाजिक आ इसकार ये क्या क्या होते हैं, ठीक है? फिसने वारत उम्मिदवाण चुनने वाले देशों की संख्या बढ़ती जाई है, अन्य देशों येससे भारत में दलों के नेता ही उम्मिदवार चुनते हैं, दुसरा है दल अलगलग नीतियों को मत दात आता के सामने रखते हैं, जो उनकी नीतियों होती ह?, उनको मत दात हमत दाता को ने हम सब अम आम सब कौन हमत दाता जिनकी आयू 18 वर्षी आउस्से अधिक होती है वो सभी मत दाता मत देने वाला मतमीज वोट देने वाला किसान रखते हैं और मत दाता अपनी पसंद की नीतियां और एक करेक्रम चुनते हैं देश के लिए कौन सी नीतिया ठीक है इस बारे में हम में से सभी किराय अलगलग हो सकती है पर कोई भी सरकार इतने अलगलग विचारों के एक साथ लेकर नहीं चल सकती है लोगतत्र में समान या मिलते जुते विचारों को एक साथ लाना होता है ताकि सरकार की नीतियों को एक पार्टियां देष के कानून निर्मान में निवीद्या कानून बनाते हैं फ़ exports and often पर्टी के सिद्धान तो और कारेकरम के रोसार फैस्टे करने के लिए उन्हें मंत्री बनाती हैं ताकि वे पार्टी की इच्छा के रोसार सरकार चला सकें चुनाव हारने वाले शाषक दल की विरोधी पक्ष की भूमे का निवाते हैं जो दल जो चुनाव में हार जाता है वे विरोधी दल की है सरकार की गलतीती और असफलताओं के रश्रा करने के साथ वे अपनी अलग राय भी रखते हैं विपक्षितल सरकार के खिलाफ आम जन्ता को भी बूल बंद करते हैं जर्मत निर्मान में दल महत्मूर भूमी करेवाते हैं वे मुद्दो को उठाते हैं और उन पर बहस करते हैं विपिन दलों के लाखो कारेकरता देश बर बिविख्रे होते हैं समाज के विपिन बर्गों में उनके मित्र संगठन या दवाब समुझी काम करते हैं दल कई दफे लोगों की समस्याओं को लेकर आंदों में करते हैं अक्सर विबिन दल दलो द्वारा रखी जाने वरे राय के इर्द गिर्दी समाज के लोगों की राय बनती जाती है दल ही सरकारी मशीनी और सरकार दरचलाई जाने वाले कल्यान कारेक्रमों तक लोगों की पहुँच बनाते हैं एक साधना नागरी के लिए किसी सरकारी अधिकारी की दुल्ला में किसी जाजनी कारे करता से जान पहचार मनाना उससे संपर्ख साधना आसान होता है इसी कारण लोग दलों को पूरा विश्वास न करते हुए भी उन्हें अपने करी मानते हैं दलों को भी हर हाल में लोगों की मांगों और जरुतों पर देहां देना होता है वरना गुचना में लोग उन्हें धूल चटा सकते हैं तो यह था दलों के कारिये थे अगला है राजनेदह की जरुत क्यों होती है दलों की काम के एक सूची से उस सवाल का जटा मिलता है जो इस खंड की इस रुआते में पुझा गया था दरसल हमें राजनेद्ही दलों की जरुत इनी कामों के लिए है पर हमें अभी भी इस सवाल को प्रूशनिक जरुद है कि आदरियों लोग तो तरा इंदलों की बिना क्यों नहीं चाल सकता, दलों के बिना क्या स्थिति होगी, इसी कल्पना करके ही हम उनकी जरुरत को समझ सकते हैं, अगर दल ना हो तो सारे उम्मीद्वार, स्वतंत्रिया, निर्दलिया होंगे, तब इन में से कोई भी बड़े लेजिदत बदलाव के बारे में लोगों से चुनावी वायदे करने की स्थिति में नहीं होगा, सरकार बन जाएगी, पर उसकी उपयोगिता संदिध होगी, निर्वाचित प्रदेंदी सिर्फ अपने निर्वाचित च लेकिन हम पाते हैं कि चुनाव के अवसर पर पूरा गांव कई खेमों में बढ़ जाता है, और हम हर खेमा सभी पदों के लिए अपनी उम्मिद्वार को पहर उतारता है, राजिन दल भी ठीक यही काम करते हैं, यही कारने कि अमें दुनिया के लगों सभी देशों में पुराना विख्सित होया विकास चीए. प्रतेंदियों को साथ करने की जरुतित दाकि जिम्मेदार सरकार के बठन हो सके, और सरकार बनाई जा सके, उन्हा सरकार का समर्थन करने या उस पर अंकुष रखने, नीदियां बनवाने और नीदियों का समर्थन अत्वा ग्रोध करने के लिए उपकरनों की जरुत होती ह प्रतेत एक प्रतिती सरकार की ऐसी जो भी जरुत होती है राजिनिदल उनको पुरा करते हैं इस तरह हम कह सकते हैं कि डियोगतन्द mnie नाम फ्राविव में कोई भी सम्मौ राजिनिदल बना सकता है इस आपचारिक अर्थ में सभी देशों में बहुत से रागिदल हैं, भारत में ही चुनाव आयोग में नाम पंजीकृत में रजिस्टर कराने वाई दलों की संक्या 750 से जादा है, लेकिन हर दल चुनाव में गंभीर चुनावती देने की स्थिति में नहीं होता, चुनाव जी झाल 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 पार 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 शच्च कर दोया है इतने राजी दल, तो किसे हैं 750 से जादे हैं, लेकिन हर दल चुनाम एक अंबिर चुनाती देने की सिती में नहीं होता, चुनाम जीतनों और सरकार बनाने की होड में आमतर पर कुछ इक पार्टियां सक्रे होती हैं, ऐसे में सावले रखता है कि लोकतंत की बेहतरी लिकितन द इसकारण में एक इतने साथ क्रेशने की आप और लग्या鄭ी में. इसका कहाँ मने एक इस आसने में पॉप आक कान तक होड़ा है. इसकारण में एक भीत आसने मन्यथा बेहत्ता है। इसकारण में हुआ ऑ्खिनाहनिशनाशनें ञटिदिस में पार्टिया। इस कार्ण में एक दिलियर साशने वस्ता कर दो इस लिए को नया राजिन दिल बनाने का कोई ब्लाव नहीं दिखता और इसलिए कोई नया दन नहीं मन पाता है इस एक दिलियर वस्ता को अच्छा विकल्प नहीं मान सकते क्योंकि ये लोकतात्रिक विकल्प नहीं है कि पिसी भी लोकतात्रिक विवस्ता में कम से कम दो दलों को राजिन सकता के रिए चुनाव में प्रतीत नहीं दिता करने की अनुमदी तो होनी ही चाहिए साथ ही उन्हें सकता में आ सकने का प्रियाब्त अबसर भी है रहना चाहिए कुछ देशों में सकता अमतर पर दो मुख्य दलों के बीची बदलती रहती है वहाँ नेक दूसरी पार्टिय हो सकती हैं वे भी चुनाव लड़कर दूसरी कुछ सीटेप जी सकती हैं पर सिर्फ दो ही दल मुख्य पार्ण और सरकार बनाने के प्रबल दावेदार होते हैं अमरीका और बिटेर में ऐसी ही दो दली विवस्ता है तो एक दली होती है कहीं दो दली होती है इस व्यवस्ता में कई दल गटबंदन बना कर भी सरकार बनाते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं बहुदरिय शाचन व्यवस्ता जब किसी बहुदले विवस्ता में अनेक पार्टी या चुनाम रड़ने और सत्ता में आने के लिए आपस में हाथ में लागती है तो इसे गटबंदन या मोचा कहा जाता है जैसे 2004 के संसदे चुनाम में भारत में ऐसे तीन प्रमुक गटबंदन थे राष्ट जनता अंधरे गटबंदन, सेंक्त प्रगते शीर गटबंदन और वामोचा अक्सर बहुत लेवस्ता बहुत गालमेल वाई लगती है और देश को राजिनतिक अस्तिर्था की तरफ ले जाती है पर इसे इसके साथ ही इस प्रणाली में विविन यताओं और विचारों को राजिनतिक प्रतिद्थ मिल जाता है तो इन में से कौन सी प्रणाली बेदर है अक्सर कुछ जाने वाले इस सवाल करसे सबसे अच्छा जवाब यहीं होगा कि यह कोई बहुत अच्छा सवाल नहीं है दलीय विस्ता को चनाव करना किसी मुल्क के हाथ में नहीं है यह एक लंबे दोर के कामकाज के बाद खुद विक्सित होती है और इसे इसमें समाज की प्रकृति इसके राजिती विभाजन, राजिती का इतिहास और इसकी चनाव प्रणाली सभी चीज़ें अपनी भूमी का निभाती है और इसे इसे बहुत जल्दीर बदला नहीं जा सकता हर देश अपनी विस्येश परिस्तिन और दलीय विवस्ता मिक्सित करता है जैसे अगर भारत में बहुत रे विवस्ता है तो उसका काणि है कि दो तीन पार्टी है इतने बड़े मुल्क की सालियना सामजिक और भागलिक मिजित्ता को समीट पाने में सकता है हर मुल्क और हर सिती में कोई एक पार्टी कोई एक ही आदर स्पराली चला सके यह संभाव नहीं है कि दो आगे हम अब कल पढ़ेंगे तो आप आपको यह तो भारत में इन्माद थीन परगा कर दियो लोगों की भागी तारी है इतनी भागीदारी होती है, तो हम ये गल करेंगे, तो आपको अपनी किताब में से ये सर्फ पढ़ना है, छोटे कोईशन करने हैं, और में कोईशन आपको करवा भी चुकी हूँ, कि राजिंदर किसे कहते हैं, राजिंदर को कैसे सुधारा जा सकता है, तो जहाओ पूचे ग झाल झाल